नमस्कार प्रियमित्रों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे पुखराज रत्न किन राशी एवं लगन वाले जातकों को धारन करना चाहिए पुखराज रत्न किन राशी वाले जातकों का बनाता है राजियोग दोस्तो एक शुद्ध पुगराज रतन यदि पूरे विधी विधान से धारन किया जाए तो यह रातो रात आपकी किस्मत बदलने की ताकत अपने अंदर रखता है पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता कर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विधेश में भेजे जाती है तो चलिए विशा में आगे बढ़ते हैं पहली रासी मेस रासी से ब्रहस्पति पहले और नोवे घर के स्वामी होते हैं दोस्तों उच्छ शिक्षा प्राप्ति के लिए अच्छी नोकरी की प्राप्ति के लिए व्यापार में उन्नती के लिए और घर की सुक्षानती के लिए आपको पुखराज रतन पहनना चाहिए यदि आपके सारे काम बंते बंते बिगड़ जाते हैं तो आपको निश्चित रूप से पुखराज धारन करना चाहिए दूसरी रासी करक रासी करक रासी से ब् कोई बिमारी है शत्रू आपको परिसान करते हैं तो भी आपको पुखराज पहनना चाहिए। तीसरी रासी है धनू रासी धनू रासी से ब्रहस्पती पहले और चोथे गर के स्वामी होते हैं। पुकराज आपके जीवन में भूमी, भवन और वाहन का योग बनाएगा, साती सात में आपको स्वास्थेलाब भी मिलेगा. चोथी रासी है मेंद्रासी पुक्राज रतन मेंद्रासी वाले जातकों को बहुत तेजी से चमकाता है चोगी ब्रहस्पती आपके कर्मिस्थान के स्वामी है तस्वे घर के स्वामी है तो यदि आप भेश्म की तरह महत्वकांक्सी हैं अपने कारियों को विस्तार देने के ल आते हैं अपना काम बहुत ज्यादा बढ़ाने के लिए स्वास्थ है लाब के लिए वैवाइक सुख के लिए और अनेक प्रकार की सुखों की प्राप्ति के लिए आपको पुखराज पहनना चाहिए दोस्तों यह चार रासियां और चार लगन वाले जातक पुखराज रतन प सब्सक्राइब